हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल engineers point में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हमने पिछले दो वीडियोस में हम DFCCIL का एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का पेपर का डिस्कशन कर रहे थे 2018 वाले का। तो हमने पिछले लास्ट के पार्ट वन, हमने यहाँ पे पिछले दो वीडियो में पार्ट वन और पार्ट टू को हमने यहाँ पे अपलोड किया था, जिसमें कि हमने यहाँ पे आपसे आपसे जो है सर्किट एनालिसिस, मशीन के और इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन को डिस्कस किया था। तो अब दोस्तों हम पार्ट थ्री जो है ये ये वाला वीडियो, इसमें हम क्या करेंगे कि रिमेनिंग जितने भी क्वेश्चंस हमारे इस पेपर के बचे हुए थे उन सारे टेक्निकल क्वेश्चंस को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों अगर अभी तक आपने इसका पार्ट वन या फिर पार्ट टू नहीं देखा है तो उसको, उस वीडियो का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके पार्ट वन और पार्ट टू को भी जा करके देख सकते हो अगर आपको किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो, क्योंकि हमने वहाँ पे डिटेल में हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन किया हुआ है। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको आगे आने वाले टाइम में और भी इलेक्ट्रिकल के पेपर्स का जो है सोल्यूशन इस चैनल पर देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जहाँ से हम आगे जो नेक्स्ट हमारे क्वेश्चंस थे उन क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों हमने लास्ट जो वीडियो था हमारा पार्ट टू, उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक्स का हमारा क्वेश्चन नंबर 18 था, यहाँ तक हमने इस पेपर का डिस्कशन कर लिया था, यानी कि हमने यहाँ तक क्वेश्चंस का सॉल्यूशन कर लिया था। तो अब जब हम आगे नेक्स्ट पार्ट पे चलेंगे तो ये हमारा मेजरमेंट वाला सेक्शन आएगा। तो यहाँ पे जो जितने भी क्वेश्चन आपसे मेजरमेंट से रिलेटेड पूछे गए थे उन सारे मेजरमेंट के क्वेश्चंस को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा मेजरमेंट का पहला क्वेश्चन आता है। अपना पहला क्वेश्चन है electrostatic type instrument are primarily use. जो आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो प्राइमरली किस तरह से यूज़ किए जाते हैं, तो वो हमारे वोल्ट मीटर की तरह यूज़ किए जाते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो इसमें आपका डिफ्लेक्टिंग टॉर्क जो होता है टी डी, हमारा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होता है, ये क्या होता है one by two V square D C by D theta. ये हमारे यहाँ से डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का फॉर्मूला आता है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट में। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो इनका जो स्केल होता है ये आपका क्या होता है, नॉन लीनियर इनका स्केल होता है, नॉन लीनियर। इसी के साथ जो अगर हम बात करते हैं तो इसमें हम जो डैम्पिंग यूज़ करते हैं तो इसमें डैम्पिंग यूज़ करते हैं हम फ्लड फ्रिक्शन, यहाँ पे हम इसमें फ्लड फ्रिक्शन डैम्पिंग का हम इसमें यूज़ करते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इंस्ट्रूमेंट के अंदर। तो ये सारी चीज़ें आपको इससे रिलेटेड याद रखनी है। अब चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा integrating meters are used for measurement of. तो हमारे जो इंटीग्रेटिंग टाइप मीटर्स होते हैं वो किसको मेजर करने के लिए यूज़ होते हैं, तो आपको पता है जो हमारा एनर्जी मीटर होता है वो इंटीग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट की कैटेगरी में आता है। तो एनर्जी मीटर हमारा एनर्जी को मीटर मेजर करता है, तो हमारा इंटीग्रेटिंग मीटर किस टाइप के होंगे, ये हमारा एनर्जी को मेजर करने के लिए यूज़ होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका सही आंसर होगा। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं एनर्जी मीटर की, तो अगर एनर्जी मीटर को हम एसी के अंदर यूज़ करेंगे तो हम इसको किस नाम से जानते हैं, किलोवाट हावर मीटर के नाम से जानते हैं। अगर हम इसी एनर्जी मीटर को हम डीसी सप्लाई के साथ यूज़ करते हैं, यानी कि डीसी सिस्टम में यूज़ करते हैं, तो हम इसको एम्पियर हावर के नाम से जानते हैं। तो ये ये भी आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि हम एसी में यूज़ करते हैं तो किस नाम से एनर्जी मीटर को जानते हैं और डीसी में यूज़ करते हैं तो किस नाम से जानते हैं। ये दो क्वेश्चन आपसे इसमें पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपसे एनर्जी मीटर जो होती है उसमें हमारा जो क्रीपिंग होती है, क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए यानी क्रीपिंग इफेक्ट जो होता है उसको दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, तो क्रीपिंग को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, 180 डिग्री पे हम क्या करते हैं, दो अपोजिट होल करते हैं, जिससे हमारी जो क्रीपिंग इफेक्ट होता है यानी जो हमारा क्रीपिंग एरर होता है वो हमारा दूर हो जाता है। ये भी आपको साथ में इसमें याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा, to ensure safety what should be the resistance of the earth electrode. तो हमारा अर्थ इलेक्ट्रोड का रेसिस्टेंस वो कितना होना चाहिए, मिनिमम से मिनिमम होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो अर्थ इलेक्ट्रोड में क्या होती है, जब भी हमारे अर्थ इलेक्ट्रोड से फॉल्ट कंडीशन में सारी जो करंट है वो अर्थ इलेक्ट्रोड से ही फ्लो करती है, तो हमारा जो अर्थ इलेक्ट्रोड का रेसिस्टेंस होना कितना होना चाहिए, वो हमारा मिनिमम से मिनिमम होना चाहिए। तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, लो, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकेंड हमारा यहाँ पे इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा, an electrodynamometer type instrument field find it major uses of. तो हमारा जो इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है इसका मेजर एप्लीकेशन किस के लिए होता है, तो इसका हमारा मेजर एप्लीकेशन होता है स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट और ट्रांसफ़र इंस्ट्रूमेंट के तौर पर हम इसका मेजर यूज़ करते हैं। तो ये हमारा हो गया ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इस हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट और ट्रांसफ़र इंस्ट्रूमेंट के तौर पर हम मेजर हम इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो ये हमारे क्या होते हैं, इनका स्केल जो होता है वो क्या होता है, नॉन लीनियर इनका स्केल होता है, नॉन लीनियर नॉन लीनियर इनका स्केल होता है। उसके साथ ही इनकी जो सेंसिटिविटी होती है इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो इनकी जो सेंसिटिव होती सेंसिटिविटी जो होती है हमारी, ये क्या होती है, बहुत कम होती है। और कितनी होती है आपकी, तीस से दस से लेकर के तीस ओम पर वोल्ट इनकी सेंसिटिव होती है, ये इसकी रेंज होती है सेंसिटिविटी की। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं इलेक्ट्रोडायनोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट की, तो हम इसमें एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का यूज़ करते हैं। तो एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग, तो हम यहाँ पे इसमें एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का यूज़ भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा seven four one op amp has. तो हमारा आपका जो ओपेम्प होता है, ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता है सेवन फोर वन, वो आपका कितनी पिन्स होती है उसके अंदर। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पिन डायग्राम की, तो हमारा जो ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता है सेवन फोर वन, तो इसका जो पिन डायग्राम होता है वो कुछ इस प्रकार होता है। यहाँ से आपको ये ये इसका पिन डायग्राम होता है। तो इसमें आपकी कितनी आठ पिन होती है, तो आठ पिन आपकी कौन कौन सी होती है, तो ये आपकी पहले पिन होती है, ये आपकी सेकंड पिन होती है, यहाँ पे आपकी थर्ड पिन होती है, और ये आपकी सॉरी यहाँ पे आपकी ये थर्ड पिन होती है, और यहाँ पे आपकी फोर्थ पिन होती है। उसी प्रकार यहाँ से आपका क्या होता है, एट्थ, यहाँ पे आपका first pin, second pin, third pin, fourth pin. उसके अलावा यहाँ से हमारी जो आएगी, यहाँ पे आती है हमारी फिफ्थ नंबर की पिन आती है, यहाँ पे हमारे पास सिक्स नंबर की पिन आती है। उसके बाद यहाँ से हमारे पास क्या आ जाता है, सेवन्थ नंबर की पिन आ जाती है, और ये हमारे पास एट्थ नंबर की पिन आ जाती है। तो ये हमारे पास जो seven four one operational amplifier होता है, तो ये हमारा आठ पिन का होता है। अगर हम बात करते हैं जो हमारी पिन नंबर सेकंड होती है ये हमारी होती है इन्वर्टिंग। जो हम ऑपरेशनल एम्पलीफायर में दो टर्मिनल पढ़ते हैं, एक नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग। तो हमारी जो पिन नंबर सेकंड होती है किस टाइप की होती है, इन्वर्टिंग पिन होती है। उसी के साथ अगर हम बात करते हैं पिन नंबर थ्री की, तो ये हमारी नॉन इन्वर्टिंग पिन की कैटेगरी में आती है। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे फोर्थ नंबर पिन की, तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ये हमारी पावर वाली पिन होती है, वो भी नेगेटिव। उसी के साथ अगर बात करते हैं हम सिक्स नंबर की पिन की, तो सिक्स नंबर वाली पिन होती है हमारी आउटपुट की पिन होती है। और सेवन्थ सेवन्थ वाली जो पिन होती है ये हमारी पावर की होती है, लेकिन साथ में ये पॉजिटिव वाली होती है, लेकिन आपकी फोर्थ वाली पावर की है लेकिन ये नेगेटिव है, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद जो हमारी एट्थ पिन होती है इसका हम यूज़ नहीं करते हैं, ये हम ऐसे ही इसको, इसको किसी भी सर्किट से कनेक्ट नहीं करते हैं। अब यहाँ से आपके पास दो पिन बचती है, एक पिन नंबर वन और एक पिन नंबर फाइव। तो यहाँ से आपके पास जो पिन नंबर फर्स्ट होती है ये ये होती है आपके पास दोनों, ये फर्स्ट वाली तो होती है आपकी ऑफसेट नील, यानी कि हम लिख सकते हैं ऑफसेट, ऑफसेट नील। और आपके पास पिन नंबर फाइव होती है, ये होती है आपके पास ऑफसेट नल, यानी कि हम लिख सकते हैं ऑफसेट नल। ये आपके पास सारी पिन होती है, तो ये आपको सारे पिन्स के बारे में याद रखना है, यानी कि आपका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ये आप यहाँ पे हमारे जो कितने seven four one operational amplifier होता है हमारा एट पिन का होता है। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन आएगा हमारा the number of basic SI units is. तो हमारी जो बेसिक एसआई यूनिट होती है वो कितनी होती है, सात होती है, जैसा कि आपको पता भी होगा। सात बेसिक यूनिट कौन कौन सी होती है हमारी, जैसे टाइम हो गया, लेंथ हो गया, करंट हो गया, टेम्परेचर हो गया, ल्यूमिनियस इंटेंसिटी हो गया, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हो गया और मास हो गया। ये सारी हमारी क्या होती है, सात बेसिक यूनिट होती है। अगर हम इनके यूनिट्स की बात करते हैं तो हमारा टाइम किस में मेजर करते हैं, हम सेकंड में। जैसे लेंथ हमारी लंबाई होती है मीटर में, करंट का मात्रक क्या होता है, हम एम्पियर लेते हैं। ऐसे टेम्परेचर को किस में मेजर करते हैं, केल्विन में। ल्यूमिनस इंटेंसिटी को हम कैंडेला में मेजर करते हैं। और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यानी कि इसको हम किसमें मेजर करते हैं, मोल में मेजर करते हैं। हमारा मास जो होता है इसको किलोग्राम में मेजर करते हैं। तो ये हमारे पास सेवन बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटीज़ होती है। इन्हीं का यूज़ करके हम क्या करते हैं, डिराइव्ड क्वांटिटीज़ को यूज़ करते हैं, यानी कि हम यहाँ से डिराइव्ड क्वांटिटीज़ को निकालते हैं जिस भी हम इस इन सात फंडामेंटल क्वांटिटीज़ का यूज़ करके। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा the material of wire use for making standard resistance is usually. तो हमारा स्टैंडर्ड रेसिस्टेंस बनाने के लिए जो वायर का यूज़ किया जाता है तो हमारा मैग्नीन का वायर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारा मेगर इज असेंशियली अ। तो हमारा जो मेगर होता है ये क्या होता है, मेगा ओम मीटर होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। और हमारा मेगर जो यूज़ होता है ये क्या करते हैं, हम इसको इंसुलेशन का रेसिस्टेंस मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं, यानी कि अगर मेगर की बात करें तो हम क्यों यूज़ करते हैं इसको, इंसुलेशन का, इंसुलेशन रेसिस्टेंस को मेज़र करने के हम मेज़र करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम मेगर का यूज़ करते हैं। और इसकी स्पीड कितनी होती है हमारी, एक सौ साठ आर पी एम इसकी स्पीड होती है।
और ये आपका किन किन दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, एक ये आपका एक ओम मीटर का कॉम्बिनेशन होता है और एक आपके डीसी हैंडीक्राफ्ट जनरेटर का कॉम्बिनेशन, दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है, तभी हम इसको मेगा ओम मीटर के नाम से जानते हैं। तो हमारा मेगर का इस ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, मेगा ओम मीटर। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा, air friction damping is use in an instrument. तो हमारी जो एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग यूज़ होती है हमारी मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट के अंदर हमारी क्या होती है, एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग का हम यूज़ करते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा, two part tariff is used for consumer. तो जो टू पार्ट टेरिफ होता है वो कंज्यूमर किस तरह के कंज्यूमर के लिए यूज़ होता है, तो हमारा टू पार्ट टेरिफ होता है इंडस्ट्रियल कंज्यूमर के लिए यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है द ब्रिज फ्रीक्वेंसी सेंसिटिव. तो आपका जो फ्रीक्वेंसी मेजरमेंट के लिए कौन से ब्रिज का यूज़ किया जाता है, तो आपको पता है फ्रीक्वेंसी को मेजर करने के लिए वेन ब्रिज का यूज़ करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं जो हम वेन ब्रिज से फ्रीक्वेंसी मेजर करते हैं, तो फ्रीक्वेंसी मेजर करने के लिए यहाँ पे हम जो फ्रीक्वेंसी मेजर करते हैं तो उसका हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, एफ बराबर one upon two pi under root R one R two into C one C two. तो यहाँ से अगर हम क्या करते हैं, आपने ये फॉर्मूला आपने नहीं पढ़ा होगा यहाँ पे आपको जो, लेकिन आपसे क्वेश्चन में दिया जा दिया जाता है कि दो रेसिस्टेंस है जिनकी वैल्यू सेम है, आपको समान वैल्यू दी जाती है क्वेश्चन में, आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया जाता है। तो यहाँ से अगर हम R one is equal to R two ले लेते हैं, उसी के साथ अगर हम C one is equal to C two ले लेते हैं, तो यहाँ से हमारे पास फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला बनता है वो क्या बनता है, F is equal to one upon two pi R C. तो ये हमारा फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला बनता है वेन ब्रिज से जब हम फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट करते हैं। तो अगले क्वेश्चन पर चलेंगे अब, अब हम। तो अगला क्वेश्चन है which bridge is use to measure the inductance of high Q inductors. तो आपका जो हाई क्वालिटी फैक्टर होता है उस के लिए हम कौन से ब्रिज का यूज़ करते हैं हाई क्वालिटी फैक्टर को मेज़र करने के लिए। तो आपको पता है हाई के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, हे ब्रिज का यूज़ करते हैं। तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से जिस भी इंस्ट्रूमेंट का क्वालिटी फैक्टर कितना होगा, क्यू फैक्टर अगर ग्रेटर देन टेन होगा तो वो हमारे हाई की कैटेगरी में आते हैं और इनको किससे मेज़र करते हैं, हे ब्रिज के द्वारा हम इसको मेज़र करते हैं। लेकिन अगर हमारा जो क्वालिटी फैक्टर है वो मीडियम मीडियम रेंज का होता है, यानी कि अगर हमारा क्वालिटी फैक्टर अगर हम बात करते हैं जीरो, जो क्वालिटी फैक्टर अगर हमारा एक से लेकर के दस के बीच में होता है, यानी कि किस रेंज में आ जाएगा हमारा, ये मीडियम की रेंज में आ जाएगा। यानी कि जो मीडियम रेंज का होता है उसको हम किससे मेज़र करते हैं, मैक्सवेल ब्रिज से मेज़र करते हैं। और एंडरसन ब्रिज से हम किसको मेज़र करते हैं, एंडरसन ब्रिज से उसको हम उस क्वालिटी फैक्टर को मेज़र करते हैं जिसकी वैल्यू क्यू हमारा लेस देन वन होता है, यानी कि ये क्या होता है हमारा लो। तो low low quality factor inductor को किससे मेज़र करते हैं, एंडरसन ब्रिज से। हाई को किससे करते हैं, जिसकी वैल्यू दस से ज़्यादा होती है उसको हे ब्रिज से, और जिसकी वैल्यू एक से लेकर के दस के बीच में होती है उसको किससे मेज़र करते हैं, मैक्सवेल ब्रिज से। तो ये आपको तीनों क्वेश्चन यहाँ से इसका आपको आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है तो यहाँ से जो आपके जितने क्वेश्चन थे, बारह क्वेश्चन थे जो आपके मेजरमेंट में आपसे पूछे गए, तो यहाँ से हमारे मेजरमेंट के क्वेश्चन है वो खत्म हो जाते हैं। इसके बाद अब आपसे कंट्रोल सिस्टम के क्वेश्चन है, तो हम यहाँ से अब कंट्रोल सिस्टम के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप देख सकते हो नया सेक्शन जो है कंट्रोल सिस्टम का है। तो कंट्रोल सिस्टम में यहाँ से हमारे पास पहला क्वेश्चन है, which of the following is correct for over damped और अंडर डैम्ड सिस्टम। तो यहाँ से ओवर डैम्ड और अंडर डैम्ड सिस्टम के लिए बताना है। तो मैं यहाँ पे आपको सारे सभी को बता देता हूँ क्या कौन सा आपका ओवर डैम्ड होता है, कौन सा आपका क्रिटिकली डैम्ड होता है, कौन सा आपका अनडैम्ड होता है। तो अगर हमारा जो जीटा होता है, अगर हमारा जीटा ज़ीरो होता है तो ये हमारा कौन सा सिस्टम होता है, ये हमारा होता है अनडैम्प्ड। उसी के साथ अगर हमारा जीटा जो होता है ये अगर हमारा इक्वल टू वन होता है तो ये हमारा सिस्टम होता है क्रिटिकली डैम्ड। क्या होता है ये हमारा क्रिटिकली डैम्ड। उस अगर बात करता हूँ मैं जीटा हमारा ग्रेटर देन वन होता है तो ये क्या होता है हमारा ओवर डैम्ड। और अगर हमारा जीटा लेस देन वन होता है तो ये क्या, ये कौन सा सिस्टम होता है हमारा अंडर डैम्ड। तो यहाँ से आप देख सकते हो अब आपसे एक, एक क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन में आपसे ओवर डैम्ड की कंडीशन और अनडैम्ड अंडर डैम्ड की क्वेश्चन ये आपसे इक्वेशंस पूछे गए। तो आपको पता है कि ओवर डैम का मतलब क्या हो जाएगा हमारा जीटा ग्रेटर देन वन और अंडर डैम का मतलब क्या हो जाएगा जीटा लेस देन वन। तो यहाँ से आप देख सकते हो हमारा जो ऑप्शन होगा वो क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर हमारा सेकेंड इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा, any physical system that does not automatically correct for variation in its output in an. तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वो कौन सा सिस्टम होता है जिसमें उसका आउटपुट जो है हम ऑटोमेटिकली कंट्रोल नहीं कर सकते। तो आपको पता है कि ओपन लूप सिस्टम होता है हमारे पास, ओपन लूप सिस्टम में हम फीडबैक का यूज़ नहीं करते, तो फीडबैक का यूज़ नहीं करेंगे तो हम उसका आउटपुट जो है ऑटोमेटिकली कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास ओपन लूप सिस्टम। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे। तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास determine the stability of the system. तो यहाँ से आपको ये जो इक्वेशन दी है, सिस्टम दिया गया है, इसको आपको स्टेबिलिटी फाइंड आउट करनी है। तो आपको स्टेबिलिटी फाइंड आउट करने के लिए सबसे अच्छा मेथड होता है ये कौन सा होता है हमारे पास राउथ हर्विट्स। तो राउथ हर्विट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे इस इक्वेशंस के अकॉर्डिंग टेबल बना लेते हैं। और टेबल किस प्रकार बनाते हैं, तो यहाँ से ये हो जाएगा हमारे पास एस क्यूब, जो कि हमको हाईएस्ट पावर दी होती है वहीं से स्टार्ट करना होता है। ये हो जाएगा एस स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारे पास एस वन और ये हो जाएगा इसकी पावर जीरो। तो यहाँ से हम ये हमारे पास कितना हो जाएगा वन वन जीरो और एस कितना हो जाएगा वन फोर जीरो, क्योंकि हम यहाँ पे एक छोड़ के एक लिखते हैं। एस की पावर हमारे पास वन थी तो हमने यहाँ पे वन लिख दिया। उसके बाद हमने एक एस स्क्वायर को छोड़ दिया और फिर एस के साथ मल्टीप्लिकेशन में वन था तो हमने यहाँ पे वन रख लिख दिया। उसके बाद हमने एस स्क्वायर वाली टर्म में हमने यहाँ पे एस एस स्क्वायर के साथ वन लिख दिया और फोर था हमारे पास कांस्टेंट तो ये फोर लिख दिया। तो आपको एक छोड़ के एक लिखना होता है। तो इस प्रकार ये हमारी टेबल बन जाएगी। अब आपको क्या करना है, यहाँ से क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन करना है। क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन कैसे करना है वो देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले हम जो करेंगे, क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लिकेशन इससे करेंगे तो कितना हो जाएगा वन। उसके बाद फिर इसका मल्टीप्लिकेशन इससे करेंगे तो ये कितना हो जाएगा माइनस फोर, और आप माइनस के साथ लिखते हैं और फिर इस वाली टर्म का हम डिवाइड करते हैं तो ये हो जाएगा वन। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे तो हमको कितना मिलेगा माइनस थ्री। तो अब जो टर्म आएगी वो कितनी आ जाएगी हमारी माइनस थ्री, वो हमारे एस की पावर वन की वैल्यू आ जाएगी। इसी प्रकार अब हमको अगले वैल्यूज़ को भी सोल्व करना है, तो अगले वैल्यू कैसे सोल्व करेंगे, वन का मल्टीप्लाई करेंगे जीरो में तो कितना हो जाएगा जीरो। फिर हम इस जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो फिर जीरो हो जाएगा, और फिर हम इसी एक का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा वन, तो यानी कि ये भी हमको कितना मिल जाएगा जीरो। उसी प्रकार अब हम नेक्स्ट एस जीरो की पावर निकालेंगे तो फिर अब हम क्या करेंगे, इस माइनस तीन का मल्टीप्लाई करेंगे चार से, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास माइनस ट्वेल्व। उसके बाद हम मल्टीप्लाई करेंगे जीरो का वन से तो ये हो जाएगा माइनस जीरो, अपन डिवाइड करेंगे माइनस तीन से तो ये हमको कितना मिल जाएगा, ये हमको मिल जाएगा फोर, यानी कि ये कितना हो जाएगा फोर। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा फोर। उसके बाद अगर हम यहाँ से इसका मल्टीप्लाई जीरो में करेंगे तो ये जीरो और ये भी जीरो, तो ये हमारी कौन सी टर्म आ जाएगी जीरो। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि हमारा जो सिस्टम है वो उसमें कितनी बार साइन चेंज हुआ है। अगर यहाँ पे हमारा एक बार साइन, दो बार साइन चेंज हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हो। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, अगर हमारा यहाँ पे माइनस तीन नहीं आता, अगर ये माइनस तीन नहीं आता तो इस ये हमारा सिस्टम क्या होता, स्टेबल होता। लेकिन हमारा जो यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा एक बार तो एक से माइनस तीन गए तो एक बार हमारा साइन चेंज हुआ, क्योंकि पहले हम एक से माइनस तीन पे गए तो पॉजिटिव से नेगेटिव पे गए तो एक बार साइन चेंज हुआ। फिर हम माइनस तीन से चार पे गए तो एक बार फिर हमारा साइन चेंज हुआ, तो दो बार हमारा साइन चेंज हुए। तो यानी कि जब हमारे फर्स्ट रो के अंदर जब हमारा साइन चेंज हो जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, हमारा अनस्टेबल सिस्टम हो जाएगा। तो इस प्रकार आपको इसकी स्टेबिलिटी कैलकुलेट करनी होती है। तो यहाँ पे यह सिस्टम क्या होगा हमारा, दो बार साइन चेंज होने के कारण ये सिस्टम क्या होगा हमारा अनस्टेबल होगा। तो इस क्वेश्चन का हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, अनस्टेबल, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन है the phase shift of a second order system with transfer function one upon S square is. तो यहाँ से आपको इसका फेज शिफ्ट निकालना है। आपको एक ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है वन अपॉन एस स्क्वायर। तो यहाँ से आपको फेज शिफ्ट कैसे निकालना है, तो सबसे पहले आपको जो क्या दिया हुआ है वो दिया हुआ है ट्रांसफर फंक्शन, ये कितना दिया हुआ है वन अपॉन एस स्क्वायर। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एस बराबर जे ओमेगा पुट करना है। तो जैसे हम एस बराबर जे ओमेगा पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारा ये क्या हो जाएगा, ट्री ऑफ एस बराबर ये हो जाएगा one upon J omega square, ये हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो अब हम इसको आगे और क्या लिख सकते हैं, तो वन को हम क्या लिख सकते हैं, वन प्लस जे जीरो। तो ये हमारे पास हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, और यहाँ से हमारे पास जे ओमेगा स्क्वायर है तो हम इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, तो यहाँ से हमारे पास ये आ जाएगा इसको हम लिख सकते हैं zero plus j omega square. तो हम इसको इस प्रकार लिख सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ये वैल्यू आ चुकी है। अब हम इसको, इसका क्या करेंगे, एंगल निकालेंगे। तो एंगल कैसे निकालना है, तो यहाँ से अब हम आगे देखते हैं तो एंगल कैसे निकालेंगे। तो यहाँ से हमारे पास जो वैल्यू आई थी वो क्या आई थी हमारे पास, one plus j zero upon zero plus j omega square, ये हमारे पास वैल्यू आई थी। तो यहाँ से आपको पता है कि एंगल जो होगा हमारा फाई, वो क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स, ये हो जाएगा टेन इनवर्स, ये और क्या होता है हमारा real component upon image imaginary compo Y axis component upon real axis component. तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, जीरो अपॉन वन अपॉन ये हो जाएगा हमारा टू, और यहाँ से हो जाएगा हमारे पास टेन इनवर्स, टेन इनवर्स, और ये हो जाएगा हमारे पास ओमेगा अपॉन जीरो। तो ये हमारे पास इसका एंगल आएगा। अब इसको जब हम सोल्व करेंगे तो आगे जो आगे सोल्व करेंगे तो tan inverse zero upon one ये कितना हो जाएगा हमारे पास, तो ये हो जाएगा, ये चीज़, ये टर्म तो हमारे पास हो जाएगी जीरो। यहाँ से आपके पास ये जो टर्म है ये तो हो जाएगी हमारे पास जीरो। और जब हम इस टर्म को सोल्व करेंगे नीचे वाली को तो tan inverse omega omega upon zero ये कितना हो जाएगा हमारे पास नाइन्टी, और इंटू मल्टीप्लाई में टू भी है। तो अभी हम आगे देखते हैं तो आगे किस प्रकार करेंगे, तो ऊपर वाली टर्म जीरो थी टू इंटू नाइन्टी, तो ये हो जाएगा हमारे पास जीरो अपॉन एक सौ अस्सी। तो जब ये हमारा ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा हमारा जीरो माइनस एक सौ अस्सी, तो कितना आ जाएगा फेज शिफ्ट हमारा माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। तो हमारा इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो कितना होगा, माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। तो यहाँ से हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। यहाँ पे आपका ये ऑप्शन इस आंसर की में गलत आंसर दिया हुआ है, जो सही आंसर आएगा वो हो जाएगा हमारा एक माइनस एक सौ अस्सी डिग्री हमको यहाँ पे फेज शिफ्ट देखने को मिलेगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आता है हमारा, the frequency at which the phase angle is 180 degree is called. तो हमारे जो फेस एंगल अगर हमारा 180 डिग्री होता है तो उस फ्रीक्वेंसी को हम फेस क्रॉस ओवर फ्रीक्वेंसी कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, determine transfer function if the impulse response is e की पावर माइनस टू टी। तो यहाँ से आपको एक ट्रांसफर फंक्शन दिया हुआ है, इसका इम्पल्स रेस्पॉन्स दिया हुआ है, तो यहाँ से हमको इसका ट्रांसफर फंक्शन निकालना है। तो यहाँ से कैसे निकालेंगे हम, तो यहाँ से आपको ये एक सिस्टम दिया हुआ है, यहाँ से आपको ये क्या होता है हमारा ट्रांसफर फंक्शन होता है, और यहाँ से आपको इनपुट में जो दिया हुआ है इम्पल्स दिया हुआ है, और यहाँ से आप आउटपुट आपको क्या मिल रहा है ई की पावर माइनस टू टी, ये आपका आउटपुट में मिल रहा है, यानी कि आउटपुट में मिल रहा है, यानी कि ये क्या है हमारा सी ऑफ एस, और इनपुट इधर क्या हो जाएगा हमारा आर ऑफ एस जो कि हम इनपुट देते हैं। और यहाँ से आपको इनपुट जो दिया हुआ है क्वेश्चन में वो किस किस तरह का सिग्नल है वो है हमारा इम्पल्स। तो इम्पल्स के लिए क्या होता है, हम आर ऑफ टी यहाँ पे इम्पल्स के लिए होता है। तो आर ऑफ टी यानी कि इसका जो अगर हम लाप्लास ट्रांसफॉर्म करेंगे तो इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या होता है इम्पल्स के लिए, तो इसका होता है वन। उसी प्रकार अगर हम ई की पावर माइनस टू टी का लाप्लास ट्रांसफॉर्म करते हैं तो इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म क्या हो जाएगा one upon S plus two, इसका लाप्लास ट्रांसफॉर्म हो जाएगा ई की पावर माइनस टू टी का। तो अब पता है आपको कि हम यहाँ पे ट्रांसफर फंक्शन क्या लिखते हैं, तो हमारा ट्रांसफर फंक्शन आपको पता है ये होता है हमारा आउटपुट अपॉन इनपुट ही क्या होता है, हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन होता है। तो आउटपुट क्या है हमारा one upon S plus two और इनपुट क्या हो जाएगा हमारा वन हो जाएगा। तो बस हमको इसी का रेशो लेना है। तो इसका रेशो कैसे लेंगे, तो यहाँ से हमारा ट्रांसफ़र फंक्शन जो आएगा वो क्या आ जाएगा, one upon S plus two divide by ये हो जाएगा हमारा वन। तो यहाँ से जब हम इसको सोल्व करेंगे तो ट्रांसफ़र फंक्शन हमको क्या मिल जाएगा, तो ये ट्रांसफ़र फंक्शन हो जाएगा हमारा one upon S plus two. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि जो हमारा इम्पल्स रेस्पॉन्स था ई की पावर माइनस टू टी, इसका जो ट्रांसफ़र फंक्शन होगा वो क्या हो जाएगा one upon S plus two T, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा इसका सही, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इसका सही आंसर होगा। तो अब चलेंगे हम अगले क्वेश्चन पर। तो यहाँ से हमारा अगला क्वेश्चन आता है। तो दोस्तों ये जो हमारे क्वेश्चन थे कंट्रोल सिस्टम के छः क्वेश्चन आपसे पूछे गए, तो ये छः क्वेश्चन कंट्रोल सिस्टम के हमारे यहाँ से कंप्लीट होते हैं। उसके बाद अब आपके जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो आपके कुछ मटेरियल साइंस के क्वेश्चन है और कुछ आपसे मिसलेनियस क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए, तो बारह क्वेश्चन वो हमारे पास यहाँ से बचते हैं। तो अब हम उनको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ से हमारे पास अगला सेक्शन आता है, वो आता है मटेरियल सिस्टम का, यानी कि मटेरियल सिस्टम यानी कि मटेरियल साइंस का हमारे पास इस यहाँ पे सेक्शन था। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन है, is a material that is use to make cable sheet. तो यहाँ से हमारी जो केबल शीट होती है उसको बनाने के लिए किस मटेरियल का यूज़ करते हैं, तो ये इसका यूज़ करते हैं हम लेड का बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, what is the coordinate coordination number of a body centred cubic structure. यानी कि जो हमारा बी सी सी होता है इसका हमारा कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो कितना होता है, आठ होता है। तो ये आपको डायरेक्ट याद रखना है क्योंकि आपको पता है कि मटेरियल साइंस जो होती है आपकी पूरा आपको यहाँ से फैक्ट वाली चीज़ें पूछी जाती है जो जिसमें कि आपको इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होता है, आपको डायरेक्ट यहाँ पे चीज़ों को याद रखना होता है। तो यहाँ से हमारा जो बीसीसी का जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो कितना होता है, आठ होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इस क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, which of the following is not an example of semiconductor material. तो यहाँ से हमारा जो सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं उसका कौन सा एग्जाम्पल नहीं है। तो आपको पता है कि जो हमारे सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो कौन से ग्रुप के होते हैं, फोर्थ ग्रुप के यहाँ पे हमारे पास सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं। जैसे कि हमारे पास सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, आर्सेनिक हो गया। तो ये हमारे पास क्या होते हैं, तीनों सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं। लेकिन कॉपर जो होता है हमारे पास सेमीकंडक्टर मटेरियल नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारे पास इसका सेकेंड सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is an example of monoclinic monoclinic system. तो हमारा जो मोनोक्लिनिक सिस्टम होता है इसका एग्जाम्पल कौन सा होता है, तो हमारा जो मोनोक्लिनिक सिस्टम होता है वो होता है हमारा F E F E S O four, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, what is the atomic packing factor for B C C and F C C. तो हमारा बी सी सी के लिए जो हमारा बी सी सी के लिए जो हमारा एटॉमिक पैक एटॉमिक पैकिंग फैक्टर होता है ये होता है हमारे पास जीरो पॉइंट सिक्स एट, और एफ सी सी के लिए जो हमारा एटॉमिक पैकेजिंग फैक्टर होता है ये होता है हमारे पास जीरो पॉइंट सेवन फोर। तो यहाँ से हमारा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है, State the electronic configuration of argon. तो यहाँ से आपको आर्गन का जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताना है। तो आपको पता है जो हमारा ऑर्गन होता है ये कौन से ग्रुप का एलिमेंट होता है, तो ये हमारा एटीन्थ ग्रुप का एलिमेंट होता है। और ऑर्गन क्या होता है, क्या होती है हमारी एक नोबल गैस की कैटेगरी में आती है। ये क्या होती है हमारी नोबल गैस होती है। और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, अठारह होता है। तो यहाँ से हमारा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो कितना हो जाएगा, one S square, two S square, two P six, three S square, three P six. यानी कि हमारा इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है यहाँ से, तो ये आप देख सकते हो यहाँ से हमारे पास जो छः क्वेश्चन थे हमारे मटेरियल साइंस के वो भी हमारे कंप्लीट होते हैं। तो यहाँ से अब हमारे पास कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन थे, तो वो मिसलेनियस क्वेश्चन हमारे पास बचते हैं। तो यहाँ से हमारा पहला क्वेश्चन आता है, the maximum firing angle that can be obtained by pure resistive triggering circuit use in phase control circuits. तो हमारे पास जो फेस कंट्रोल सर्किट होता है उसमें जो हम प्योर रेसिस्टिव जब ट्रिगरिंग का यूज़ करते हैं तो उसमें हमको फेज शिफ्ट जो मिलता है वो कितने का मिलता है, फायरिंग एंगल वो 90 डिग्री का मिलता है। तो ये हमारा इसका हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 90 डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। क्योंकि जब हमारा जब अप्लाइड वोल्टेज 90 डिग्री पर मैक्सिमम होता है तो उस समय हमारी जो गेट करंट होगी वो क्या हो जाएगी, मिनिमम होगी। तो हमको जो मैक्सिमम एंगल देखने को मिलेगा फेज शिफ्ट वो कितना मिल जाएगा, 90 डिग्री का यहाँ पे हमको फायरिंग एंगल देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है बकोज रिले इज एन। तो यहाँ से आपकी जो बकोज रिले होती है ये क्या होती है, हमारी गैस एक्चुएटेड रिले होती है, या फिर हम कह सकते हैं गैस ऑपरेटेड रिले होती है, जो कि हमारी किस में यूज़ होती है, ट्रांसफार्मर को इंटरनल फॉल्ट से सुरक्षा प्रोवाइड करवाने के लिए यूज़ होती है। और ये हमारे जो यूज़ होती है किससे, 500 के वी ए से, जिन ट्रांसफार्मर की रेटिंग 500 के वी ए से ज़्यादा होती है उसी में हम बकोज रिले का यूज़ करते हैं। अगर ट्रांसफार्मर की रेटिंग 500 के वी ए से कम होती है तो हम उसमें यूज़ नहीं करते हैं। यानी कि हम कह सकते हैं कि इसका यूज़ कहाँ करते हैं, हम पावर ट्रांसफार्मर के अंदर हम इसका बकोज रिले का यूज़ करते हैं। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास H R C fuse provides best protection against. तो हमारे एच आर सी फ्यूज़ होते हैं वो हमको बेस्ट प्रोटेक्शन किससे प्रोवाइड करवाते हैं, शॉर्ट सर्किट से, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा सेकंड इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा combine together are called stray losses. तो ये हमारा डीसी मशीन से क्वेश्चन है। जब हम डीसी मशीन में जब हम आयरन लॉसेस और मैकेनिकल लॉसेस, यानी कि जब हम आयरन लॉसेस प्लस जो हमारे मैकेनिकल लॉसेस होते हैं, क्या होता है हमारे पास मैकेनिकल लॉसेस, तो इनको हम किस नाम से जानते हैं, तो इनको हम दोनों को कंबाइन नाम से जानते हैं स्ट्रे लॉसेस। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं स्ट्रे लॉसेस। तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, स्ट्रे लॉसेस क्या हो जाएंगे, iron losses plus mechanical losses का जो सम होता है ये क्या होता है, स्ट्रे लॉसेस होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास Two coils in different connection have self inductance two milli henry and four milli henry. A mutual inductance is zero point one five milli henry, the equivalent inductance of the combination. तो यहाँ से आपको डिफरेंशियल कनेक्शन में कनेक्टेड है, तो यहाँ से हमारे पास इस प्रकार ये आपको दो कोयल दी हुई है, ये दी हुई जो हमारा फर्स्ट कोयल है इसका आपको इंडक्टेंस कितना दिया हुआ है टू मिली हेनरी, और जो सेकंड कोयल है ये इसका इंडक्टेंस कितना है चार मिली हेनरी, और ये हमारे किसमें कनेक्टेड है, डिफरेंशियल में कनेक्टेड है, यानी कि इसका हमारा डॉट यहाँ पे और इसका डॉट हमारा यहाँ पे, इसका मतलब ये क्या है हमारा डिफरेंशियल में कनेक्टेड है। और इनके बीच में जो म्यूचुअल इंडक्टेंस दिया हुआ है एम, वो कितना दिया हुआ है हमको zero point one five milli henry, ये हमको इनके बीच का म्यूचुअल इंडक्टेंस दिया हुआ है। तो यहाँ से आपको कैलकुलेट करना है एल इक्विवेलेंट। तो आपको पता है एल इक्विवेलेंट जब हमारा डिफरेंशियल में कनेक्ट होते हैं तो एक एल इक्विवेलेंट का फॉर्मूला होता है हमारे पास L one plus L two minus two M. तो यहाँ से आपको एल वन की वैल्यू भी गिवन है, एल टू की भी गिवन है और एम की वैल्यू भी गिवन है। तो यहाँ पे हम इस फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप करेंगे। तो यहाँ से हमारे पास जो एल इक्विवेलेंट आएगा वो क्या आ जाएगा, एल वन, एल वन कितना है हमारे पास दो plus L two, L two कितना हो जाएगा चार माइनस टू इंटू एम कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो सोल्व करने पे हमको ये कितना मिल जाएगा चार और दो छः हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा हमारा जीरो पॉइंट थ्री, यानी कि ये हमारा कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट सेवन मिली हेनरी, यानी कि ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा इसका सही आंसर होगा zero point five point seven milli henry. अगले क्वेश्चन की बात करेंगे तो अगला क्वेश्चन है हमारे पास, when the gain margin is positive and phase margin is negative the system is. तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन बोला जा रहा है कि हमारा अगर गेन मार्जिन जो है वो क्या है पॉजिटिव है और फेस मार्जिन जो होता है, फेस मार्जिन जो है हमारा वो क्या है नेगेटिव है। तो यहाँ से आपको सिस्टम के बारे में कमेंट करना है कि सिस्टम हमारा किस टाइप का होगा, अनस्टेबल होगा, ऑसिलेटरी होगा या स्टेबल होगा। तो हमारा जो अगर गेन मार्जिन पॉजिटिव और फेस मार्जिन नेगेटिव होता है तो इस प्रकार का तो हमारा कोई सिस्टम ही नहीं होता है, यानी कि इस प्रकार का हमारा सिस्टम पॉसिबल ही नहीं होता है। यहाँ पे अगर फिर भी अगर हम बात करते हैं अनस्टेबल सिस्टम के लिए, तो यहाँ पे हमारा अनस्टेबल सिस्टम के लिए जो आता है हमारा गेन मार्जिन वो क्या आता है, वो नेगेटिव होता है, और फेस मार्जिन जो होता है वो क्या होता है, वो भी हमारा नेगेटिव होता है। और स्टेबल सिस्टम की बात करते हैं तो इसके लिए हमारा जो गेन मार्जिन होता है ये क्या होता है हमारे पास पॉजिटिव होता है, और जो फेस मार्जिन होता है ये क्या होता है हमारे पास, ये भी पॉजिटिव होता है। उसके साथ अगर हम बात करते हैं ऑसिलेटरी सिस्टम के लिए, तो ऑसिलेटरी सिस्टम में हमारा जो गेन मार्जिन होता है ये कितना होता है हमारा, ये होता है हमारे पास वन, और अगर हम इसको डीबी में लिखते हैं तो डीबी में इसकी वैल्यू कितनी होती है ज़ीरो डीबी। और जो फेस मार्जिन होता है ऑसिलेटरी सिस्टम में ये कितना होता है हमारे पास, ये हमारे पास होता है जीरो डिग्री। तो यहाँ से आप देख सकते हो जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया है, जो हमारा gain margin positive phase margin जो होता है नेगेटिव, इस प्रकार तो इस प्रकार का तो हमारे पास कोई सिस्टम ही नहीं बनता है। लेकिन फिर भी यहाँ से अगर हम ऑप्शन टिक करना चाहें तो हमारा गेन मार्जिन और फेस मार्जिन जो होता है स्टेबल सिस्टम में दोनों पॉजिटिव होते हैं, तो हम यहाँ पे स्टेबल सिस्टम को मार्क कर सकते हैं, लेकिन ये हमारा हंड्रेड परसेंट सही आंसर नहीं है। लेकिन फिर भी अगर हम यहाँ पे चाहें तो ऑप्शन नंबर फोर्थ को यहाँ पे सही मान के चल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा गेन मार्जिन पॉजिटिव होता है। तो इस प्रकार हमारा इस क्वेश्चन का आंसर सही यहाँ पे फोर्थ हम मान के चल सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा पेपर जिसमें कि मैंने आपसे जितने भी टेक्निकल के क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सभी टेक्निकल के क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस किया है। अगर आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपको आगे आने वाले टाइम में और भी ऐसे इलेक्ट्रिकल के पेपर का सोल्यूशन इस चैनल पर देखने को मिलेगा। और अगर अभी तक आपने हमारा इसका पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप जाकर के उन वीडियोस को भी देख लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।